नमस्कार, मैं राजलक्ष्मी live लगातार से आप सभी का स्वागत करती हूँ। चलिए हम नजर डालेंगे कुछ प्रमुख खबरों पर जो इस सप्ताह सुर्खियों में रही और शुरू करते हैं सबसे पहले क्राइम के साथ। Jamshedpur पुलिस ने इस सप्ताह शहर में दो जगहों पर चाकू कांड का खुलासा किया है। पुलिस ने पूरे मामले में दो लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया है। जुबली पार्क से बाइक चोरी कर लूट के इरादे से निकले दोनों ही युवक साक्षी कब्रिस्तान पहुंचे। पहले जहां उन्होंने लूट के प्रयास में एक व्यक्ति को चाकू से घायल कर दिया और फिर वहां से फरार होकर मानगो गोलचक्कर के पास शराब दुकान पहुंचे, जहां विवाद में अरविंद सिंह कुमार की चाकू घोंपकर हत्या कर दी। वहीं दूसरी तरफ गुरुवार को कोरोना पीड़ित एक साल की बच्ची मर्सी अस्पताल में एक साल की बच्ची की मर्सी अस्पताल में मौत हो गई। कोविड काल में यह दूसरा मामला है जब इतनी छोटी उम्र की बच्ची की मौत हुई है। इससे पहले कोविड 19 की पहली लहर में एक बच्ची की मौत हो चुकी है। वहीं दूसरी तरफ बुधवार को चक्रधरपुर रेलवे स्टेशन पर जीआरपी की सक्रियता से पुलिस ने मानव तस्करी का शिकार बनने से आठ युवतियों को बचा लिया है। इन युवतियों को एक महिला तस्कर काम दिलाने के बहाने तमिलनाडु के तिरुपुर ले जा रही थी। मानव तस्कर के हाथों बचाई गई युवतियां चक्रधरपुर प्रखंड के बैपी पंचायत के कोमाए और ईचाकुड़ी गांव की रहने वाली है। वहीं इस सप्ताह बागबेरा बस्ती में जलापूर्ति की बाधित व्यवस्था खूब सुर्खियों में रही। करीब 12 दिनों तक बाधित रही जलापूर्ति जब 12 दिनों बाद दुरुस्त हुई तो फिल्टर से निकलने वाला गंदा पानी खूब सुर्खियों में बना रहा। बस्तीवासी तो फिल्टर से निकले गंदे पानी की बोतल लेकर डीसी कार्यालय तक पहुंच गए और वहां उन्होंने डीसी से पूरे जलापूर्ति व्यवस्था को सही करने की मांग की। वहीं दूसरी तरफ Jamshedpur अधिसूचित क्षेत्र जेएनसी, जुगसलाई नगर पालिका और आदित्यपुर नगर पालिका के लगभग 1500 सफाई मजदूर ने Jamshedpur डीएलसी कार्यालय के सामने जबरदस्त प्रदर्शन किया। सभी सफाई कर्मी साक्षी आम बागान से हाथों में झाड़ू लेकर पैदल ही डीएलसी ऑफिस पहुंचे। ये सफाई कर्मी न्यूनतम मजदूरी से कम वेतन और ठेकेदार ठेकेदारों द्वारा घोटाले का आरोप लगाते हुए प्रदर्शन कर रहे थे। वहीं इस सप्ताह बारीडीह में रहने वाली दसवीं की छात्रा ने स्कूल से नाम काट दिए जाने के अवसाद में आकर आत्महत्या कर ली। परिजनों ने बताया कि कोरोना काल में आर्थिक तंगी के कारण स्कूल की चौबीस हजार रुपये बकाया फीस जमा नहीं हो पा रही थी, जिसके बाद प्रबंधन ने स्कूल से नाम काट दिया था। जिसके बाद परिजनों ने बेटी का नामांकन हिंदुस्तान मित्र मंडल के सरकारी स्कूल में करवा दिया।
लेकिन अब बारीडीह हाई स्कूल से नाम कटने की वजह से वह काफ़ी दुखी चल रही थी। इसी वजह से उसने आत्महत्या कर ली। वहीं दूसरी तरफ साइक्लोन जवाद का असर jamshedpur सहित पूरे कोल्हान प्रमंडल में देखने को मिल रहा है। साइक्लोन के कारण आसमान में बादल छाए रहे। इसका असर jharkhand के दक्षिणी मध्य और उत्तरी मध्य क्षेत्रों क्षेत्रों में देखने को आसानी से मिल रहा है। चक्रवाती तूफान को देखते हुए रेलवे की ओर से उत्कल एक्सप्रेस, पुरुषोत्तम एक्सप्रेस और यशवंतपुर एक्सप्रेस सहित कई ट्रेनों को शनिवार और रविवार के लिए रद्द कर दिया गया है। ट्रेनों को रद्द किए जाने से रेल यात्रियों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तो कोल्हान प्रमंडल के कुछ प्रमुख खबरों में बस इतना ही। इसी तरह की तमाम छोटी बड़ी जानकारियों के लिए बने रहिए live लगातार के साथ।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।